ओम शांति, आप सबका स्वागत है। आज हमारा बत्तीसवां दिन, एक बहुत महत्वपूर्ण वरदान जो आज बाबा हमें बताते हैं। और इस वरदान में हमें बाबा बताते हैं कि हम आत्माएँ जो कि किसी भी धर्म से हो, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे हिंदू हो, चाहे सिख हो, लेकिन परमात्मा कहते हैं कि स्वर्ग ये बोलो या बहिश्त बोलो या वैकुंठ बोलो या शंबाला बोलो, चाहे हेवन बोलो, उस जगह पर जाने के लिए वही आत्माएँ जा सकती हैं जिनके अंदर शक्ति है। मतलब कि जिनके अंदर मन के अंदर ये शक्ति हो कि एक सेकंड में वो जो कुछ भी हो रहा है उनके आसपास, चाहे वो अच्छा हो रहा हो चाहे बुरा हो रहा हो, लेकिन उनके संकल्प में कोई भी हलचल ना आए। तो किस प्रकार के लोग जाएँगे स्वर्ग में? हलचल में आने वाले, अचानक से क्रोध में आने वाले, किसी से ईर्ष्या करने वाले? तो क्या उस प्रकार की आत्माएँ जाएँगी? तो आज हमारे पास में ये बहुत महत्वपूर्ण ज्ञान जो कि सबसे ज्यादा जरूरी है। तो देखा जाए तो आज सारे संसार में सब धर्मों के बीच में यही है कि हम जाएँगे स्वर्ग में, नहीं हमारा धर्म वाले लोग, हमारे धर्म वाले लोग जाएँगे स्वर्ग में। लेकिन परमात्मा पिता ने ब्रह्मा कुमारी इसमें हमें बिल्कुल सिद्ध करके बताया है कि जो आत्माएँ शक्तिशाली होंगी, जो आत्माओं का इन कर्मेंद्रियों के ऊपर बिल्कुल नियंत्रण रहेगा, जिन आत्माओं के अंदर काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार नहीं होगा, वही स्वर्ग में जाने लायक होंगे। मतलब कि अंदर से पाक, पवित्र, बिल्कुल प्योर सोल्स। तो परमात्मा ने भी बोला है कि मुझे अगर मेरा घर देना है, नया घर मतलब स्वर्ग ही नया घर है, आज ये घर पुराना हो चुका है, मुझे अगर किसी को नया घर बना के देना है तो उसके अंदर लायक बच्चों को ही भेजना है। तो हम परमपिता परमात्मा के लायक बच्चे बन रहे हैं कि नहीं, वही हम सीखते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें। ब्रह्मा कुमारी कोई धर्म परिवर्तन नहीं है, कोई हिंदू धर्म की संस्था नहीं है, ये एक यूनिवर्सिटी है, स्पिरिचुअल गॉडली यूनिवर्सिटी, जहां पर हम आध्यात्म की बातें सीखते हैं और आत्मा को शक्तिशाली परमात्मा की दी हुई जो भी शिक्षा है उसके अनुसार बनाना, उसको कहते हैं सच्चा सच्चा ब्राह्मण बनना या सच्चा सच्चा आदम या एडम की औलाद बनना। तो आज का जो वरदान है उसको लेके चलते हैं। सेकंड में संकल्पों को स्टॉप कर, सेकंड में हमें कहां तक पहुंचना है, सेकंड में संकल्पों को स्टॉप कर अपने फाउंडेशन को मजबूत बनाने वाले। दिखते हैं तो हम धन से अपना फाउंडेशन मजबूत बनाते हैं दुनिया में, चीजें खरीद करके, घर खरीद करके, एक छत हो, रोटी कपड़ा मकान हो, तो हम सोचते हैं कि हमारा फाउंडेशन स्ट्रांग है। लेकिन परमात्मा यहाँ पे आत्मा का फाउंडेशन कह रहे हैं कि हमारे संकल्पों का फाउंडेशन स्ट्रांग हो। तो वो भी कितने सेकंड में होना चाहिए, एक सेकंड में हमें फुल स्टॉप लगाना है। एक सेकंड में संकल्पों को स्टॉप कर अपने फाउंडेशन को मजबूत बनाने वाले पास विद ऑनर भवा।
तो पास विद ऑनर ये एक यूनिवर्सिटी है जहाँ पे हम पास तभी हो सकते हैं जब हम अपने संकल्पों को एक सेकंड में स्टॉप कर दें, चाहे वो सिचुएशन नेगेटिव हो या पॉजिटिव। आगे चले विस्तार में। कोई भी पेपर, कोई भी पेपर आता है, जैसे टेस्ट पेपर भी आते हैं तो हमारी दुनिया में पेपर आते हैं, कभी रिलेशनशिप्स में आते हैं संबंधों के पेपर्स, कभी धन के आते हैं, धन में ऊंच नीच होता है। तो कोई भी पेपर परिपक्व मतलब कि हमें स्ट्रांग बनाने के लिए, फाउंडेशन को मजबूत करने के लिए आते हैं। हमारा फाउंडेशन, सोल कॉन्शियसनेस का फाउंडेशन, उसमें घबराओ नहीं। तो परमात्मा कहते हैं उसमें घबराओ मत, है ना। कोई भी आया, अगर अचानक से आपको क्रोध आ गया, कोई सिचुएशन ऐसी बनी, आपको अहंकार उठ गया, तो वो पेपर आया आपके लिए, चेक करो अपने आप को, स्ट्रांग बनो उसमें। वही फाउंडेशन है कि बार बार क्रोध के सिचुएशंस आएंगी तो मुझे अचानक से एक सेकंड में क्रोध को क्या करना है, कंट्रोल में करना है। बाहर की हलचल में एक सेकंड में स्टॉप करने का अभ्यास करो। तो बाहर की जो हलचल है, बाहर से सिचुएशन आती है, बोलते हैं ना परिस्थिति, परिस्थिति मतलब परे से आने वाली स्थिति, स्व से नहीं, परे से, मतलब कि किसी और ने वो स्थिति को बना दिया तो जिससे आपको क्रोध आया, अहंकार आए, तो बाहर की हलचल है वो। मैं एक सेकंड में स्टॉप करने का अभ्यास करो, तो वो तभी हो पाएगा जब हम मेडिटेशन की प्रैक्टिस करते हों। कितना भी विस्तार हो, एक सेकंड में समेट लो। बहुत सारी सिचुएशंस आ रही हैं, बहुत सारे लोग आपको कुछ कह रहे हैं, बहुत सारी सिचुएशंस में आपका आउट ऑफ कंट्रोल जा रही हैं चीज़ें, आप जैसे चाहते थे वैसा नहीं हो रहा है। तो क्या हो रहा है, विस्तार है वहाँ पर, बहुत विस्तार है। आपकी बात नहीं मानी किसी ने, आपके अनुसार नहीं किया किसी ने, तो बहुत विस्तार है सारी चीज़ें। उसमें क्या करना है, एक सेकंड में सारे संकल्पों को संकीर्ण करना है। वो कैसे कर सकते हैं, मेडिटेशन में आप शुभ भावना, शुभ कामना, अपने आप को याद करना, मैं पावरफुल सोल हूँ, मैं परमात्मा का बच्चा हूँ, मैं पवित्र संतान हूँ परमात्मा की। तो ऐसे बहुत सारे संकल्प हैं, थॉट्स हैं एंड बहुत कुछ है। ये तो छोटी सी बातें बताई आपको जो कि आप ब्रह्मा कुमारीज में आके सीखते हैं। तो कितना भी विस्तार हो, एक सेकंड में समेट लो सब कुछ, है ना, कॉन्ट्रैक्ट इट. भूख प्यास, चाहे भूख हो चाहे प्यास लग रही हो, सर्दी गर्मी, सब कुछ होते हुए संस्कार प्रकट ना हो। संस्कार कौन से? चिड़चिड़ापन, है ना। उसके बाद में फिर दुख होना, उसके बाद में फिर क्या होना, बिल्कुल ही अपने आप को ऐसे फील करना, महसूस करना कि मेरे अंदर ताकत ही नहीं है आगे बढ़ने की लाइफ में। तो ये सारी चीज़ें, भूख प्यास सर्दी गर्मी सब कुछ है, तो संस्कार ना प्रकट हो हमारे हमारे अंदर जो हलचल हो रही है वो बिल्कुल प्रकट ना हो, है ना। बिल्कुल कहते हैं कि जैसे अपने शक्ल पे बिल्कुल कोई भी झलक ना आए किसी भी दुख की। समेटने की शक्ति द्वारा स्टॉप लगा दो। परमात्मा ने ज्ञान दिया है कि सिचुएशंस दुनिया में अच्छी होने वाली हैं, लेकिन जो पुराना घर है ये वो भी टूटने वाला है। पुराना घर मतलब कलयुग को खत्म होना ही है। तो चाहे वो प्रकृति की हलचल हो, चाहे भूकंप हो, चाहे बाढ़ हो, चाहे सर्दी हो, चाहे तूफान हो, है ना, ये सारी चीजें आनी ही हैं। बिकॉज इसी को कहते हैं क्या, शंकर के द्वारा विनाश, मतलब कि महापरिवर्तन, महाकाल।
तो वो चीज़ें जब आनी है तो उसमें क्या है, विस्तार हो रहा होगा, चारों तरफ हलचल होगी, लेकिन हमारे थॉट्स क्या होंगे, बिल्कुल कंट्रोल में होंगे। यही बहुत समय का अभ्यास पास विद ऑनर बना देगा। लास्ट में नहीं हो पाएगा सब कुछ कि लास्ट में देख लेंगे, जब होगा तो उस समय हम अपने थॉट्स को बिल्कुल कंट्रोल कर लेंगे, नहीं। परमात्मा कहते हैं कि अभी से ही जो भी सिचुएशंस आती हैं, टेस्ट पेपर आते हैं ना, भूकंप आपके पास में आया घर में, तो आपने क्या किया, उस समय थॉट्स बिल्कुल कंट्रोल किए, परमात्मा के ऊपर आपने ध्यान दिया, तो वो क्या हो गया, आपने सोल कॉन्शियस हो गया, आपके अंदर से फियर हट गया। तो फियर हटा, डर हटा, तो आपने समेट लिया सारी चीज़ों। जब समेट पाएंगे तभी तो राइट डिसीजन ले पाएंगे, तभी तो फैमिली को बोल पाएंगे कि आराम से निकलो यहाँ से बाहर, आप बचा लोगे आप। अगर आप हबड़ तबड़ में, घबराहट में इधर उधर भागोगे तो फिर क्या होगा, ना आप कंट्रोल में, ना दुनिया की चीज़ें कंट्रोल में, ना ही परिवार कंट्रोल में। तो ये मेडिटेशन का फल है। यही बहुत समय का अभ्यास पास विद ऑनर बना देगा। तो इसी के साथ में आज आपका दिन शुभ हो। ओम शांति।